दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लाए रीजनिंग के चार इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, लुप्त पद को ज्ञात करिए। तो ये एक डायग्राम दिया है, इसमें इस इस जगह पर क्वेश्चन मार्क है, तो हमें इसी जगह पर बताना है कि कौन सा नंबर आएगा। तो ये सब एक सीक्वेंस हैं, तो हमें इसी से सोच के मतलब बताना है कि इधर क्या आएगा। जैसे कि नौ का जो स्क्वायर होता है वो कितना है, इक्यासी। नौ का स्क्वायर इक्यासी, सात का स्क्वायर उनचास। ऐसे यहाँ क्या संख्या रखें कि उसका स्क्वायर पच्चीस आ जाए, तो यहाँ जो संख्या रखी जाएगी वो पाँच रखी जाएगी। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, फाइव। क्वेश्चन दूसरा, लुप्त पद को ज्ञात करिए। इधर इस जगह पर क्वेश्चन मार्क है, तो हमें यहाँ पर बताना है कि कौन सा संख्या आएगी या कौन सी नंबर आएगी। तो ये भी किसी लॉजिक से नंबर सब नंबर लिखे गए हैं। अब जैसे कि चार दूनी आठ प्लस तीन ग्यारह, ऐसे ही नौ दूनी अठारह प्लस तीन इक्कीस, ऐसे ही सात दूनी चौदह प्लस तीन कितने सत्रह, ऐसे ही छः दूनी बारह प्लस तीन पंद्रह। तो यहाँ राइट ऑप्शन क्या होगा, फिफ्टीन। जो राइट आंसर होगा वो पंद्रह। ऐसी क्वेश्चन तीसरा तीसरा है, लुप्त पद को ज्ञात कीजिए। तो इधर हमें बताना है कि क्या आएगी संख्या, तो ये हमें थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि इधर क्या आएगा। तो जैसे देखिए, पाँच दूनी दस प्लस दो बारह, ऐसे ही बारह दूनी चौबीस प्लस दो कितने हो गए छब्बीस, ऐसे ही छब्बीस दूनी बावन प्लस दो कितने हो गए चौवन, चौवन दूनी एक सौ आठ प्लस दो एक सौ दस। अब एक सौ दस दूनी दो सौ बीस प्लस दो दो सौ बाईस। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, दो सौ बाईस। तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, दो सौ बाईस। अब क्वेश्चन नंबर दूसरा, लुप्त पद को ज्ञात कीजिए। तो हमें अब इधर बताना है इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। तो देखिए, पाँच दूनी दस माइनस दो तो कितना आया आठ। अब यहाँ पर गुणा दो और माइनस दो हो रहा है, यानी पाँच दूनी दस माइनस दो। अब आठ के साथ गुणा दो, आठ दूनी सोलह माइनस तीन, आठ दूनी सोलह माइनस तीन कितना हो गया तेरह। यहाँ गुणा दो माइनस तीन हो रहा है। अब यहाँ गुणा दो माइनस चार होगा, तो तेरह दूनी छब्बीस माइनस चार कितना हो गया बाईस। अब यहाँ पर गुणा दो और माइनस कितना होगा पाँच, तो बाईस दूनी चवालीस माइनस पाँच कितने हो गए उनतालीस। अब उनतालीस गुणा दो होगा माइनस कितना होगा छः, तो उनतालीस दूनी अठहत्तर और अठहत्तर और छः बहत्तर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा बहत्तर। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा बहत्तर।